सोड़ी कुड़ी किते हा नाले एनक तेरे लगिया मेरे नीश हलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सब स्वाकत आपका एक पर फिर से आपके अपनी चैनल फिल्मी बॉक्स आफिस पर तो बात करने वाले हैं आज इस वीडियो में एक बार फिर से हल फिलाल रिलीज भी फिल्म जट ब्रदर्स को लेकर चुकि डे बाई डे ग्रोख हो रही है बोली तो पबलिक इसकी डिमांड कर रही है जी हाँ ये फिल्म एक बार के लिए यूट्यूब पर लीक हो चुकी थी लेकिन उसके बावजूत इस फिल्म का क्रेज खतम होने का नाम नहीं ले रहा है और ये इंडिया में काफीच पसंद की जा रही है और सीज मार्किट में तो इसने लहर काटी हुई है जी हाँ बात कर रहे हैं जट ब्रदर्स थो लेकर जिसमे के आपको लिड़ीं के नजर आ रहे हैं जाने माने सिंगर गोरी और जस्मानक ये इस फिल्म को माने जाने बात करें फिल्म का बज़ट है महज आठ से 10 करोट रुपे फिल्म को रिलीज हुए आज 5 दिन पूरे हो चले है 5 दिन चल रहा है आप कह सकते हो और बात करें कलेक्शन की तो यह फिल्म आज भी काफी अच्छा strong कलेक्शन कर रही है इंडिया से और जल्द ही फिल्म hit cover डिक्ट हासिल कर लेगी ऐसे मैं आपको आदू जुसका कलेक्शन होने वाला है आज के कलेक्शन को मिला के वो चाहेगा तकरीबन 8.5 करोड प्लस जो कलेक्शन है इस फिल्म का वो इंडिया से आ रहा है तकरीबन 50-60 लाग रुपे और वहीं यह फिल्म 80-90 लाग के आसपास बोली तो और सीज मार्केट से कलेक्शन कर रही है क्योंकि इस फिल्म को मैं सहरीत आदू ना इंडिया से ज़्यादा और सीज मार्केट में पसंद कर जा रहा है एक्सोर में यह चीज हमेशा से देखी गई है कि पंजाबी फिल्म में इंडिया से से ज़्यादा overseas market में collection करती है क्योंकि जो बोलते हैं ना फॉरन में पंजाबी काफी ज़्यादा भरे हुए हैं खास तोर पर क्लेक्शन भी उन्हीं country से आता है जैसे केनेडा ऑस्ट्रेलिया जहां पर सबसे ज़्यादा पंजाबी रहते हैं और पंजाबी वो जिने की अपने देश से लगाऊ है इसलिए उनकी कोई भी पंजाबी फिल्म में आती है तो देखना नहीं छोड़ते हैं पस यही कारण है कि इन फिल्मों का और 30 मार्किट से क्लेक्शन कुछ जादा ही ही आता है अब इसी साथ करना सेर करना चनल पर नहीं हो सब्सक्राइब करना थैंक यू फर वाचिंग कीप सपोर्टिंग बबाए ठीक क्यार